हेलो नमस्कार साथियों, आप सभी को स्वागत है आप सबका अपना परिवार प्रतिज्ञा परिवार पर। सो गाइस, पिछले लेक्चर में हम बायोलॉजी के पढ़ा रहे थे और बायोलॉजी का लेक्चर जो पिछला था उसमें हम आपको हृदय के बारे में पढ़ाए थे, heart के बारे में पढ़ाए थे। और आज हम शुरू करने वाले हैं रक्त परिसंचरण तंत्र, मतलब कि Blood Circulatory System के बारे में। सो गाइस, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और ये आपका म-, मजा से आने वाले है पढ़ने में। सबसे पहले Blood Circulatory System पढ़ने से पहले दो तीन बात आपको याद रखना है। एक आपका जो पिछले क्लास में हम पढ़ा दिए थे, एक हम आपको blood पढ़ाए थे। Blood को ना रक्त बोलते हैं, और रक्त होते हैं दो प्रकार के। एक को हम बोलते हैं प्योर blood, प्योर blood बोलते हैं, और एक को अपन बोलेगा ना इम्प्योर blood. तो एक अपना प्योर blood बोलेगा और एक अपना इम्प्योर। प्योर blood को हम कहते हैं शुद्ध रक्त। बोलो क्या बोलते हैं दोस्तों? शुद्ध रक्त बोलते हैं। और इम्प्योर blood को हम बोलते हैं अशुद्ध रक्त। अब क्या होता है प्योर और क्या होता है इम्प्योर, बड़ा ध्यान से बात को समझने की आप करिए प्रयास। शुद्ध रक्त में वैसे जिसमें ऑक्सीजन घुली होती है उसे शुद्ध रक्त कहते हैं, और जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड CO2 घुला होता है उसे हम अशुद्ध रक्त या उसे हम इम्प्योर blood के नाम से जाना जाता है। इतनी बात समझ में आए, प्योर blood और अपना क्या दोस्तों इम्प्योर blood. अब यहां पे समझते हैं, सबसे पहले एक धमनी पढ़ना था और एक शिरा पढ़ना था, जो कि हम पिछले लेक्चर में पढ़ा दिए थे, लेकिन फिर भी यहाँ पे रिवाइज करा देता हूँ। धमनी में एक धमनी क्या होता है तो यह प्योर blood को ट्रांसफर करता है। शरीर में धमनी जो है प्योर blood को ट्रांसफर करता है, मतलब कि शुद्ध रक्त को ट्रांसफर करता है। सबसे बड़ा धमनी का नाम है महाधमनी, और एक ऐसा धमनी है इसका नाम है फुफ्फुसीय धमनी, और यह जो है प्योर blood को ट्रांसफर ना करके इम्प्योर blood को ट्रांसफर करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को ट्रांसफर करता है, अशुद्ध रक्त। और यहाँ ट्रिक बोलना है हस। हस से मतलब क्या हुआ, यह हृदय से शरीर की ओर जाता है। कहां से कहां दोस्तों, तो हृदय से शरीर की ओर कौन जाता है, तो याद रखना हृदय से शरीर की ओर blood को ले जाता है धमनी। अब यहां पे समझते हैं सीरा के बारे में। सीरा क्या होता है दोस्तों, तो सीरा के बारे में यह आपका इम्प्योर blood को ट्रांसफर करता है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा घुला होते हैं, और यह शरीर से हृदय की ओर blood को ले जाता है। शरीर से हृदय की ओर blood को क्या करेगा, ले जाएगा। सीरा में सबसे बड़ा सीरा का नाम पढ़ाए थे महासीरा, जिसको बोलते हैं बेना काबा। क्या? बेना काबा। और सबसे बड़ा धमनी महाधमनी को aorta कहा जाता है, aorta कहा जाएगा। इतनी बात समझ में आए। सीरा में एक सीरा पढ़ाए थे फुफ्फुसीय सीरा, और फुफ्फुसीय सीरा जो होते हैं दोस्तों यह क्या करता है सर, तो यह आपका शुद्ध रक्त को ट्रांसफर करता है। मतलब कि एक लॉजिक यहां भी अलग कर रहा है और एक यहां भी अलग कर रहा है, लेकिन यहां पे इसका सीधा कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। blood circulation का काम, रक्त परिसंचरण का काम हृदय करता है। इसीलिए पिछले लेक्चर में हम पढ़ाए थे कि भाई रे, हृदय जो होता है ना, दिल जो होता है ना, वो प्यार ना करता है, ये रक्त को ट्रांसफर करता है, blood को एक, एक जगह से दूसरे जगह ले जाने का काम करता है। आई थी बात समझ में कि नहीं? तो आ गई थी ना सर। अब सुनो भा, मान लो भैया ये कोई भी शरीर का कोई अंग है, अब ये शरीर का कोई अंग है और यहां से रक्त को हृदय की ओर ले जा रहा है, तो शरीर से हृदय की ओर, शरीर से हृदय की ओर कौन ले जाता है? तो सीरा ले जाता है। तो जाहिर सी बात है सर, यहां पे सीराएं होंगे, यहां पे क्या होंगे? सीरा होंगे, यहां पे अपन सीरा होगा, कुछ इस टाइप से सीरा होगा। और ये आपका सीरा शरीर से किधर ले गया? हृदय की ओर। और यह सीरा जो है कौन रक्त ट्रांसफर करता है? कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2, यानी कि अशुद्ध रक्त को ट्रांसफर करने का काम करता है। अब ये तो हृदय है, इसका बारे में बताया दोस्तों कि ऊपर वाला को आलिंद कहते हैं, नीचे वाला को निलय कहते हैं। ऊपर आलिंद नीचे निलय, तो इसका कोडिंग बताए थे आना आना, और पूरा कोडिंग बोला तो दबके आना, दबके आना। द से होता है दायां, द से होता है दायां और ब से होता है बायां, तो इसको बोलते हैं दायां आलिंद और इसको बोलते हैं बायां आलिंद। और यहाँ पे आपका आ, ये आपका न से हो जाएगा निलय, तो ये आपका निलय नीचे होता है, तो ये आपका दायां निलय और ये अपना होगा ना बायां निलय। बोलो कौन निलय जी? बायां निलय। अब रक्त इस प्रकार से हमारे हृदय में एंट्री कर गया, रक्त इस प्रकार से हमारे हृदय में प्रवेश कर गया। अब जब रक्त इस प्रकार से हृदय में प्रवेश करती है, जब रक्त इस प्रकार से दोस्तों हृदय में क्या करते हैं तो गाइज प्रवेश करते हैं, उसके बारे में थोड़ा गौर समझो। तो ये जाएगा दायां आलिंद के पास, और दायां आलिंद के पास रक्त पूरा पूरे के पूरे भर जाएंगे, एकदम पूरे के पूरे फुल हो जाएंगे। तब यहाँ तीन गो कपाट इस प्रकार से बना होगा, तीन गो कपाट इस प्रकार से बना होगा, इसे कहते हैं त्रिकवलीय कपाट। क्या बोलते हैं? त्रिकवलीय कपाट के नाम से इसे हम जानते हैं, त्रिकवलीय कपाट कहा जाएगा। और यह त्रिकवलीय कपाट जो है अपने आप खुल जाता है और blood चला जाता है कुछ इस टाइप के यहाँ। और जैसे पूरा blood इसमें चला गया तो यह कपाट अपने आप बंद हो जाएगा, यह कपाट अपने आप रुक जाएगा, यह कपाट बंद तथा क्या हो जाएंगे दोस्तों, रुक जाएंगे। और यहाँ से जब कपाट रुक जाते हैं तो इसमें चला जाता है, और यहाँ एक कपाट होते हैं, उस कपाट का नाम है अर्ध चंद्रक कपाट। बोलो कौन कपाट दोस्तों? अर्धचंद्रक कपाट आएंगे और यहां से फिर एक रास्ता ऐसे आएगा और blood को ट्रांसफर करने का काम करेगा, रक्त को इधर से उधर ले जाने का काम करेगा। अब इतनी बात इधर तो सब समझाई दिए थे हम आपको। अब यहाँ पे रक्त को ट्रांसफर करने काम कर रहा है। बोलिए अभी क्या रक्त शुद्ध हुआ कि नहीं हुआ? तो याद रखना दोस्तों, अभी तक रक्त तो शुद्ध नहीं हुआ सर, अभी तक अशुद्ध रक्त है, अभी तक अशुद्ध रक्त है। लेकिन भाई साहब यहां से, यहां से देखो, हृदय से, हृदय से शरीर की ओर जा रहा है कि नहीं जा रहा? लेकिन blood तो अशुद्ध है, blood क्या है? अशुद्ध है। और ये हृदय से कहाँ जा रहा है? शरीर की ओर। तो सर अशुद्ध रक्त को कौन ले जाता था? सीरा भी तुरंत साफ किए, सीरा ले जाता था शुद्ध रक्त को सर। अशुद्ध रक्त को ट्रांसफर सीरा करता था सर। लेकिन सर एक बात तो बताइए, ये तो आपका वह हृदय से शरीर की ओर, हृदय से शरीर की ओर ले जाने का काम किसका है? धमनी का है। और शरीर से हृदय की ओर ले जाने का काम सीरा है। तो ये तो शरीर से हृदय की ओर लाया, तो ये सीरा बोलें। लेकिन सर एक बात बताइएगा, यह सीरा शरीर से हृदय की ओर ले जाता है, लेकिन यहाँ हृदय से शरीर की ओर जा रहा है और आपका CO2 है, अशुद्ध रक्त है। तो बताइए धमनी तो शुद्ध रक्त ले जाता है, धमनी तो शुद्ध रक्त ले जाता है। अब सीरा लेके जेबे नहीं करेगा, धमनी लेके जेबे नहीं करेगा, तब कहेगा रे रे जाओ जाओ, हम एगो फुफुक्सीय धमनी बचले न हैं, फुफुक धमनी हृदय से शरीर की ओर अशुद्ध रक्त, तब हो हाँ हाँ अशुद्ध रक्त और हृदय से शरीर की ओर, तब यहाँ कौन धमनी आ जाएगा? फुफ्फुसीय धमनी आ जाएगा। कौन धमनी दोस्तों? फुफ्फुसीय धमनी आएगा और ले जाएगा। कहाँ ले जाता है सर? तो भाई साहेब यहीं पे फेफड़ा है, यहीं पे क्या है दोस्तों? फेफड़ा है। और फेफड़ा को lungs बोलते हैं, lungs बोलते हैं। और फेफड़ा में एक छोटा सा कुपिका होती है और यहीं पे blood का प्यूरिफिकेशन कहते हैं, यहीं पे रक्त का शुद्धिकरण करा जाता है, blood का प्यूरिफिकेशन होते हैं, रक्त का शुद्धिकरण किया जाता है। कौन विधि से? तो भाई साहेब याद रखना आपका विसरण विधि से, डिफ्यूजन विधि से, विसरण विधि से या डिफ्यूजन विधि से। अब यहाँ पे CO2 वाला जो blood में जो CO2 घुल के आ रहा था, blood में जो कार्बन डाइऑक्साइड था, वह विसरण के माध्यम से बाहर निकलेगा फेफड़ा से, और फिर से हम नाक की तरफ को छोड़ देते हैं और जो ऑक्सीजन को लिए थे उसमें ऑक्सीजन घुल जाएगा, यानी ऑक्सीजन इन होगा और CO2 out हो जाएंगे। यही विधि कहलाएगा विसरण विधि। विसरण विधि। अब यहाँ पे विसरण विधि क्या है पूरे की पूरी फिजिक्स में पढ़ना है। अभी बस इतना समझो कि ये विसरण विधि के द्वारा अलग हो गया, CO2 आउट और ऑक्सीजन इन। अब जैसी फेफड़ा का काम, तो blood का मुख्य रूप से प्यूरिफिकेशन कौन कर रहा था? ध्यान दो, blood का मुख्य रूप से प्यूरिफिकेशन कौन कर रहा था? तो सर blood का मुख्यतः शुद्धिकरण जो है वो फेफड़ा कर रहा था, लेकिन क्या बिना हृदय के कर लेता? नहीं सर, इसको होना जरूरी था। अब हो गया शुद्ध रक्त। अब शुद्ध रक्त कहाँ जाएगा? तो बायां आलिंद में। कहाँ जाएगा दोस्तों? तो सर शुद्ध रक्त जाएगा ना बायां आलिंद में। अपना शुद्ध रक्त कुछ इस टाइप से बायां आलिंद के पास चला जाएगा। बोलो कौन सी आलिंद के पास? बायां। अब बताओ, अब शरीर से किधर जा रहा है? हृदय की ओर। तो शरीर से हृदय की ओर कौन ले जाएगा? सीरा ले जाएगा। परंतु सीरा तो आपका अशुद्ध रक्त ले जाता है, यहां शुद्ध रक्त है सर, तो बढ़ाए थे ना फुफ्फुसीय सीरा, फुफ्फुसीय सीरा शुद्ध रक्त को ले जाता है, तो यही पे यहाँ फुफ्फुसीय सीरा काम दे दिया और जाके हम बायां आलिंद में blood को रख दिए। कहाँ रख दिए? बायां आलिंद में। पूरे के पूरे शुद्ध रक्त यहाँ रखा गया। उसके बाद यहाँ पे द्विवलीय कपाट होते हैं। यहाँ पे कौन सी कपाट होते हैं दोस्तों? तो याद रखना है द्विवलीय कपाट। रिकॉल करो कौन सी कपाट होंगे? द्विवलीय कपाट। और ये खुल जाएगा, ये भरेगा तो, और उसके बाद यहाँ चला आएगा। फिर जब ये बंद कम जगह तो अपने आप बंद हो जाएगा, जब ये खाली हो जाएगा तो। अब इस प्रकार से बायां निलय में जाएगा। अब शरीर हृदय से शरीर की ओर रक्त को जाना है तो हृदय से शरीर की ओर रक्त कौन ले जाता है? धमनी। तब यहाँ धमनी आएंगे और कौन धमनी आएंगे? तो सबसे बड़ा धमनी आएंगे जिसको कहा जाता है महाधमनी। क्या बोलते हैं उसे? महाधमनी बोलते हैं। और ये पूरा के पूरे शरीर में जाके फैल जाएगा, छोटे छोटे धमनी को देगा और blood शुद्ध हो गया। फिर blood अशुद्ध की प्रक्रिया होगा। ऐसा होने में 0.8 सेकेंड एक बार ऐसा होने में लगता है, जिसे heart बीट कहा जाता है। क्या बोलते हैं गाइज? heart बीट के नाम से इसे हम जानते हैं, इसे कहा जाएगा heart बीट। रिकॉल करते हैं, क्या बोलेंगे इसे हम लोग? तो इसे ना heart बीट कहेंगे या इसे हम heart बीट के नाम से जाना जाता है। तो ये हुआ blood प्यूरिफिकेशन या blood circulatory system. So guys, video आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना। सो गाइस, ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्लास में हम आपको blood पढ़ाने वाले हैं जो कि काफी इंटरेस्टिंग है। सो गाइस, सभी को जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, जय प्रतिज्ञा परिवार।